इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि आपको हेल्थ संबंधी वीडियो का नया अपडेट सबसे पहले मिले।
गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो हम लोग बात करते हैं टोटल ल्यूकोसाइट Count का बढ़ जाना या फिर घट जाना, कारण क्या है, क्यों बढ़ता है TLC या फिर क्यों घट जाता है TLC. तो टोटल ल्यूकोसाइट Count को शॉर्ट में क्या बोलते हैं, TLC. तो आज के पूरे वीडियो में यही हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन से सामान्य कारण हैं जिसमें TLC घट या बढ़ सकता है। तो आज के पूरे वीडियो में आपको ये बात ठीक से समझ में आ जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं। श्वेत रक्त कणिकाओं को ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं। जो Blood होता है ना, उसके अंदर Wbc और Rbc दो सेल्स पाई जाती हैं। तो जो श्वेत रक्त कणिकाएं हैं ना, उन्हीं को ल्यूकोसाइट्स कहते हैं, और जो लाल रक्त कणिकाएं हैं उनको एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं। तो ल्यूकोसाइट्स को Wbc और एरिथ्रोसाइट्स को Rbc कहते हैं। श्वेत रक्त कणिकाएं शरीर की सुरक्षा प्रणाली बनाती हैं और शरीर में होने वाले संक्रमण तथा चोटों से होने वाले नुकसान को खत्म करती हैं और शरीर को स्वस्थ बनाती हैं। तो इस तरह से आप समझ लीजिए कि जो ल्यूकोसाइट्स हैं, मीन्स जो Wbc हैं, वो सब शरीर की सुरक्षा व्यवस्था बनाती हैं और सुरक्षा बना व्यवस्था बनाने के साथ-साथ जो भी इन्फेक्शन होते हैं ना, उनको नष्ट करती हैं। तो यही काम है श्वेत रक्त कणिकाओं का ना। यानी श्वेत रक्त कणिकाएं शरीर की सुरक्षा व्यवस्था को बनाए रखती हैं और जो भी इन्फेक्शन होगा उसको नष्ट करेंगी, नष्ट करने की कोशिश करती हैं। शरीर में TLC का बढ़ जाना ये बताता है कि शरीर में होने वाले संक्रमण से लड़ रही है ना। शरीर में TLC का बढ़ जाना ये बताता है कि शरीर होने वाले संक्रमण से लड़ रही है। मतलब TLC अगर बढ़ गया तो घबराने की कोई बात नहीं। इसका मतलब ये है कि शरीर की इम्यूनिटी होने वाले इन्फेक्शन को ख़त्म करने की कोशिश कर रही है। लोग घबरा जाते हैं कि TLC बढ़ गया है, तो TLC का बढ़ना कोई बीमारी नहीं होती है। TLC का बढ़ना एक इंडिकेशन है, एक लक्षण है कि शरीर में कुछ इन्फेक्शन हो चुका है, उस इन्फेक्शन से शरीर निजात पाने की कोशिश कर रही है। देखिए क्लियर है, शरीर में TLC का बढ़ जाना ये बताता है कि शरीर होने वाले संक्रमण से लड़ रही है तथा शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कार्य कर रही है। TLC का बढ़ जाने से कोई घबराने की कोई बात नहीं है। उसके बढ़ने का सिर्फ मतलब इतना ही है कि शरीर की इम्यूनिटी होने वाले जो संक्रमण हैं, जो बीमारी हैं, उनसे निजात पाने की कोशिश कर रही है। तो इससे घबराने की कोई बात नहीं होती है।
TLC सामान्यतया 4000 से 11000 पर 100 ml होती है, यानी एक हंड्रेड एम एल अगर आप Blood ले लें, 100 एम एल Blood अगर आप ले लें तो उसमें जो Wbc का जो Count होता है ना, 4 से 11000 होती है लगभग। तो TLC सामान्यतया 4 से 11000 होती है। अब TLC किन कारणों से बढ़ जाती है? तो TLC के बढ़ने का प्रमुख कारण क्या है? जीवाणु का संक्रमण। शरीर में कहीं पे भी जीवाणु का संक्रमण हुआ हो, शरीर में कहीं चोट लगी हो, अंदरूनी चोट भी हो सकती है और बाहरी चोट भी हो सकती है। तीसरा, शरीर के किसी भाग में इन्फ्लेमेशन या सूजन हो, कहीं पे भी सूजन हो तो उस वजह से भी TLC बढ़ जाता है और एलर्जी होने की वजह से भी TLC बढ़ जाता है। कॉर्टिकोस्टेरॉयड दवा का सेवन, जो कि पेन किलर्स होते हैं ना, स्टेरॉयड, मार्फिन, ओपियम, तो ये सब जो कॉर्टिकोस्टेरॉयड श्रेणी के जो दवाइयाँ हैं उनको सेवन करने से भी TLC बढ़ जाती है। और अत्यधिक मात्रा में व्यायाम, एक्सरसाइज करना या काम करना, उस वजह से भी TLC बढ़ जाती है। अत्यधिक मात्रा में व्यायाम या जिम में मेहनत करना, तो जिम में एक लिमिट है, उससे ज़्यादा मेहनत करने से भी TLC बढ़ जाती है। और सातवां कारण है, गर्भावस्था में TLC थोड़ी सी बढ़ी रहती है, उससे घबराने की कोई बात नहीं। काली खांसी या फिर टीबी का संक्रमण हुआ हो, ट्यूबरकुलोसिस हुई हो, तो भी TLC बढ़ जाती है। तो ये जो सामान्य कारण है TLC को बढ़ने की। तो TLC का बढ़ जाए तो उसका क्या इलाज है, इस वीडियो के लास्ट में देखेंगे। उसके पहले ही हम लोग ये देख लेते हैं कि TLC किन कारणों से घट जाती है ना। शरीर में TLC का घट जाना ये बताता है कि शरीर में होने वाला संक्रमण श्वेत रक्त कणिकाओं को नष्ट कर रही है। घट जाने का मतलब क्या है कि श्वेत रक्त कणिकाएं कमज़ोर पड़ रही हैं और शरीर का जो इन्फेक्शन हुआ है वो प्रभावशाली है। TLC के घट जाने के प्रमुख कारणों में क्या-क्या है? पहला है कि ऐसे फल, सब्जियों, इन सब का सेवन कर रहे हैं जिसमें पेस्टिसाइड अधिक मात्रा में यूज़ किया गया है। और दूसरा, जो बार-बार कीमोथेरेपी लेते हैं या रेडिएशन बार-बार शरीर से गुजर रही हो, मतलब अल्ट्रासाउंड करवा रहे हों, कीमोथेरेपी या फिर इसी टाइप्स के और जो Treatment में यूज़ किए जाने वाले जो टेस्ट हैं, चेकअप हैं, अगर उनको बार बार शरीर से पास हो रही है तो भी TLC घटने का कारण है। Auto immune disorder auto immune disorder मतलब जो इम्यूनिटी शरीर की है वो अपने को ही खुद नष्ट कर रही है, तो उसको ऑटो इम्यून डिसऑर्डर बोलते हैं ना। तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भी एक कारण है। और चौथा कारण क्या है, वायरस के संक्रमण के कारण बोन मैरो प्रचुर मात्रा में ल्यूकोसाइट्स नहीं बना रही है। अगर वायरस का संक्रमण हो जाएगा बोन मैरो में तो भी जो Wbc है वो प्रचुर मात्रा में नहीं बनेगी, और जब Wbc प्रचुर मात्रा में नहीं बनेगी तो उसका जो Count आएगा वो क्या आएगा, कम आएगा। अब क्या करें, जिनको ल्यूकोसाइट्स Count बढ़ गया है या फिर घट गया है, मीन्स परिवर्तित हो गया है, तो करना क्या है आपको? देखिए सिंपल सा है, क्या करें कि TLC सामान्य रहें, हरी सब्जियां, मौसमी फल का सेवन करें। उसके अंदर कई एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि शरीर की Wbc, Rbc की जो Count है, संख्या है, उसको प्रचुर मात्रा में बनाए रखेगा। जो भी संक्रमण हो समुचित इलाज करवाएं। कहीं चोट लगी हो तो उसका समुचित ध्यान रखें और इलाज कराएं ना, उसको भीगने न दें बार बार। दिनचर्या नियत रखें, तनाव वाली स्थिति से बचें। दिनचर्या नियत रखें मतलब सोने, जगने, खाने, इन सब का टाइम निश्चित रखेंगे। तनाव वाली स्थिति से बचेंगे तो शरीर जो भी इन्फेक्शन होगा उसके ऊपर उससे निजात पा जाएगी। दो बहुत अच्छी दवा है होम्योपैथी में। ये अगर TLC चेंज हो रहा है, घट भी रहा हो या फिर बढ़ भी रहा हो, दोनों अवस्थाओं के लिए इक्वल तरीके से काम करती है। तो होम्योपैथी की दवा है एविना सेटाइवा क्यू का 10 बूंद एक कप या फिर एक गिलास दूध में मिलाकर तीन बार पिएं। यानी एविना सेटाइवा का मदर टिंचर ले लें क्यू पावर की, 10 बूंद एक कप पानी में या फिर एक कप दूध में मिलाकर उसको ज़रूर पिएं। अगर आप दूध में पीते हैं तो और अच्छा काम करेगा। और दूसरी दवा है बायो कम्बिनेशन 27 नंबर टैबलेट्स आते हैं, छोटे छोटे रहते हैं, तो बायो कम्बिनेशन 27 नंबर के टैबलेट्स ले लें। इसकी चार गोली तीन बार जीभ पर रखें, यानी जीभ पर ही गल जाने दें। तो जो बायो कम्बिनेशन 27 नंबर है ना, ये सभी व्यवस्थाओं को ठीक करती है और इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाती है। तो इस तरह से आप जो टोटल ल्यूकोसाइट्स Count है घट जाता है या फिर बढ़ जाता है, इससे जो भी दिक्कत है उससे आप निजात पा सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छा लगा, जानकारी समझ में आई तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दूसरों को भी इस शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी पता चल सके। Thank you.